Hello friends, welcome to my YouTube channel. और आज हम लोग फ्रेंड्स बात करने वाले हैं कैसे हम लोग JSP में कस्टम टैग को क्रिएट कर सकते हैं। कस्टम टैग्स मतलब यूज़र डिफाइंड टैग्स को कैसे हम लोग क्रिएट कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो फ्रेंड्स अभी तक अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जाके सब्सक्राइब में कर लीजिए। और आप ये भी बता दीजिए कि अगर आपको कस्टम टैग्स क्रिएट करना आता है तो आप बता दीजिए, मैं आपको अप्रिशिएट करूँगा। चलिए फ्रेंड्स, तो हम लोग क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले एक चीज़ समझते हैं हम लोग कि कस्टम टैग बनाने की ज़रूरत क्या है। अगर आपको ये चीज़ समझ में आ गई कस्टम टैग बनाने की ज़रूरत क्या है, फिर आपको चीज़ें पता चल जाएंगी कि कस्टम टैग क्यों बनाना चाहिए और इस ये क्यों इतना इम्पोर्टेंट है। तो फ्रेंड्स जब आप कोई सॉफ्टवेयर बनाते हो, सॉफ्टवेयर का मतलब जब आप कोई सॉफ्टवेयर बनाते हो तो सॉफ्टवेयर बेसिकली जावा पे जो सॉफ्टवेयर्स होते हैं वो बहुत बड़े बड़े होते हैं, छोटे नहीं होते हैं। और एक सॉफ्टवेयर बनाना, एक सॉफ्टवेयर बनाना एक बंदे की बात नहीं होती कि एक बंदे ने सिर्फ एक बड़ा सा सॉफ्टवेयर बना बना दिया। लेट सपोज आप कोई बड़े से सॉफ्टवेयर को एज्यूम करो, जैसे फेसबुक हो गया, गूगल हो गया, या किसी इंटरप्राइज लेवल एप्लीकेशन हो गया, बैंक के सॉफ्टवेयर्स हो गए, इतने बड़े बड़े सॉफ्टवेयर्स होते हैं तो वो सारे सॉफ्टवेयर्स कोई एक बंदा नहीं बनाता है, उसको बनाने के लिए बहुत सारे लोग होते हैं। अब हम सिर्फ यहाँ पे दो बंदे का एग्जाम्पल लेंगे। लेट सपोज हम एक सॉफ्टवेयर बिल्डअप कर रहे हैं, मैं एक सॉफ्टवेयर बिल्डअप कर रहा हूँ जो जिस पे मैं और मेरा फ्रेंड काम कर रहे हैं, और मेरे फ्रेंड को फ्रंट एंड बहुत अच्छे से आती है। फ्रंट एंड का मतलब वो डिज़ाइनिंग बहुत अच्छे से कर लेता है, फिर वो चाहे फिर डिज़ाइनिंग में उसको एच टी एम एल बहुत अच्छे से आती है, सी एस एस बहुत अच्छे से आता है, जावास्क्रिप्ट बहुत अच्छे से आता है, बट वो थोड़ा सा वीक है जावा लिखने में, मतलब जावा उसको थोड़ा सा वीक मतलब नहीं आती है। और मुझे बैकएंड अच्छे से आती है, दैट मीन्स मैं जावा पे मेरा कंट्रोल है, मैं जावा की चीज़ों को अच्छे से कर लेता हूँ, मैं कंफर्टेबल हूँ जावा कोड में। तो मैं क्या करूँगा, सिंपल जो मेरा सॉफ्टवेयर होगा उसमें हम लोग ऐसे काम करेंगे, हम फ्रंट एंड वाला सारा काम अपने फ्रेंड को दे देंगे और जो बैक एंड का सारा काम होगा वो मैं करूँगा। दैट मीन्स जावा का कोड सारा मैं लिखूंगा फ्रेंड, और हमारा फ्रेंड क्या करेगा, वो फ्रंट एंड का काम करेगा। लेट सपोज जब वो फ्रंट एंड का काम कर रहा होगा तो उसको बहुत सारा डायनेमिक डेटा चाहिए होगा। अब डायनेमिक डेटा उसे बहुत सारा चाहिए, दैट मीन्स उसको जावा कोड की ज़रूरत है डायनेमिक डेटा को जनरेट करने के लिए। अब प्रॉब्लम हो जाएगी क्योंकि उसको जावा नहीं आती है तो वो फ्रंट एंड पे काम कैसे करेगा। तो मैं सिंपली क्या करूँगा, मैं क्योंकि वो जो मेरा फ्रेंड है वो एच टी एम एल टैग्स को अच्छे से समझता है, लिख सकता है और वो फील कंफर्टेबल फील करता है एच टी एम एल टैग्स में, तो मैं क्या करूँगा, मैं JSP जावा की टेक्नोलॉजी यूज़ करूँगा और मैं एक कस्टम टैग क्रिएट कर दूंगा। वो कस्टम टैग एसोसिएटेड होगा एसोसिएटेड होगा जावा के कोड से। दैट मीन्स जैसे ही जो हमने बनाया टैग है, हमारा फ्रेंड टैग यूज़ करेगा, जैसे ही वो टैग एग्जीक्यूट होगा वो एसोसिएटेड था जावा का जावा के कोड से जावा कोड अपने आप चल जाएगा। इसका मतलब होता है कि अब मेरा फ्रेंड्स, मेरे फ्रेंड को मैं बोलूँगा कि भाई आप एचटीएमएल में कंफर्टेबल हो तो मैंने आपके लिए ये टैग बना दिया, इस टैग को आप यूज़ कर लो। जैसे इस टैग को यूज़ करोगे बैकएंड का लॉजिक अपने आप चल जाएगा। इसका मतलब है कि टैग सिंपली हम लोग क्या कर सकते हैं, टैग के रूप में हम लोग जावा का कोड लिख सकते हैं और जैसे ही वो टैग हम लोग यूज़ करेंगे जावा का कोड अपने आप एग्जीक्यूट होता रहेगा। तो जब भी आप टैग यूज़ करना चाहते हो दैट मीन्स कि आप HTML similar type of HTML की कोडिंग करना चाहते हो, आप बहुत ज़्यादा एचटीएमएल के अंदर जावा मिक्स करना अच्छी बात नहीं होती है। तो आप क्या करोगे, जहाँ जहाँ जावा का कोड लिखना है आप टैग बना के काम करो, तो इससे आपका कोड भी क्लीन लगेगा और फ्रंट एंड वाला कोडिंग भी कर पाएगा, क्योंकि उसे जावा कोड नहीं लिखना पड़ेगा, उसको simply similar as HTML tags use करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स इसलिए हम लोग इस वीडियो में कस्टम टैग्स को बनाना सीखते हैं। और कस्टम टैग को बनाने के बहुत सारे अलग-अलग तरीके हैं, कई सारे इंटरफेसेस जावा ने दिए हैं जिसको हमको इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे अपना तरीका बात करूंगा और सबसे सिंपलेस्ट लॉजिक होगा कि कैसे हम लोग कस्टम टैग को बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं और चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे। तो हम लोग क्या करेंगे, मेरे पास यहाँ पे नेटबीन्स आईडीई ओपन है, आप देख सकते हो मेरे पे यहाँ पे मेरे पास यहाँ पे नेटबीन्स आईडीई ओपन है। और हम लोगों ने पिछले वीडियो में एक प्रोजेक्ट बनाया था कैसे हम लोग हैंडल करेंगे एरर्स को। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा तो उसका जो लिंक होगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, क्योंकि अगर आपको कोडिंग अच्छे से सीखनी है तो वो जाके वीडियो देख लीजिए। तो हमने यहाँ पे क्या किया था, हमने बहुत सारी चीज़ें बनाई थी। यहाँ पे 404 JSP page बनाया था, फिर एक्सेप्शंस को हैंडल करने के लिए पेज बनाया था। हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे स्टेप सीखेंगे कि कैसे हम लोगों को एक कस्टम टैग बनाना है। तो सबसे पहला स्टेप है कि हम लोग को क्या करना पड़ेगा, एक टैग, टैग हैंडलर क्लास बनानी पड़ेगी। दैट मीन्स अगर हम कोई टैग बनाना चाह रहे हैं, let us सपोज आप टैग वन बनाना चाह रहे हो, तो उसके पीछे लॉजिक क्या चलेगा ये सबसे पहले लिखना पड़ेगा। तो सबसे पहला ही स्टेप है create a tag handler class. आप सबसे पहले टैग हैंडलर क्लास बना लीजिए। दैट मीन्स उस टैग को कौन सा जावा का कोड हैंडल करेगा, वो टैग जब आप लगाओगे तो कौन सा कोड एग्जीक्यूट होगा। तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग बताते हैं कि टैग हैंडलर क्लास कैसे बनाते हैं। सिंपली आप क्या करिए, सोर्स पैकेजेस में चलिए, सोर्स पैकेजेस में एक पैकेज बना लीजिए जिसमें मैं पैकेज दूंगा सिंपली जावा पैकेज, और यहाँ पे मैं पैकेज का नाम दे दूंगा टैग्स, टैग्स, और इस टैग पे सिंपली राइट क्लिक करूंगा, न्यू जावा की सिंपल एक क्लास बना लूंगा और इस क्लास का नाम दे दूंगा माई टैग वन या फिर my tag handler, my tag हैंडलर, और सिंपली ये देखिए सिंपल सी एक जावा की क्लास बन गई। अब मैं आपको बताता हूँ इसको tag handler, that means tags की सारी प्रॉपर्टीज कैसे मिलेंगी, ये टैग हैंडलर क्लास कैसे बनेगी। तो किसी भी क्लास को टैग हैंडल क्लास बनाने के लिए आपको सिंपली करना क्या होगा, एक इंटरफेस है टैग, उस टैग इंटरफेस को आप इंप्लीमेंट कर लो और उसके मेथड्स को सिंपली ओवरराइड कर दो। जैसे आप सर्वलेट में करते थे, सर्वलेट इंटरफेस को इंप्लीमेंट कर लेते थे और फिर उसके मेथड्स को ओवरराइड कर देते थे, तो आपका सर्वलेट रेडी हो जाता था। यहाँ भी अगर आपको टैग हैंडल क्लास बनानी है तो सिंपली आप क्या करो, यहाँ पे मैंने टैग हैंडल क्लास बना दिया है। इस सिंपली मैं टैग नाम का एक इंटरफेस है उसे इंटरफेस इनहेरिट कर लूंगा, दैट मीन्स इंप्लीमेंट कर लूंगा। तो अब देखो टैग इंटरफेस, टैग इंटरफेस है तो उसको हम लोग इंप्लीमेंट कर सकते हैं, बट उसका एक चाइल्ड है जिसका नाम है TagSupport. उस TagSupport class को भी हम लोग एक्सटेंड कर सकते हैं, क्योंकि इनडायरेक्टली हुआ क्या है कि हम लोग एक्सटेंड करेंगे TagSupport को और TagSupport इंप्लीमेंट कर रहा होगा टैग को। दैट मीन्स हम लोग इनडायरेक्ट पेरेंट बनाएंगे। तो सिंपली आप यहाँ पे आइए, आप लिखिए एक्सटेंड्स और यहाँ पे TagSupport. जैसे ही आप TagSupport लिखोगे तो हम थोड़ा सा लिखते हैं TagSupport, कंट्रोल स्पेस दबाएंगे तो देखिए सिंपल सी ये क्लास एक्सटेंड हो गई। और जैसे मैंने कंट्रोल स्पेस फ्रेंड्स किया, यहाँ पे देखिए ये वाली क्लास का जो पैकेज है वो इंपोर्ट हो गया। अब ये पैकेज याद रखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सिंपली आप कभी भी custom tag बनाओगे तो आईडीज़ की हेल्प से बनाओगे, फिर हो चाहे इक्लिप्स यूज़ कर रहे हो, इंटेलिजे यूज़ कर रहे हो या फिर नेटबीन्स यूज़ कर रहे हो, तो आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। आप सिंपली कंट्रोल स्पेस नेटबीन्स की हेल्प ले लीजिए या आप कंट्रोल ओ क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे आप सिंपली सर्च कर सकते हो TagSupport, और TagSupport पे आप क्लिक करके देख सकते हो कि इसका पैकेज वगैरह कहाँ पे है। ये देखिए ये इसका पैकेज है। तो आपके पास टूल्स हैं, उनका आप यूज़ करिए, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, मेथड ओवरराइड करेंगे, जो मेथड एग्जीक्यूट होगा टैग को चलाने के लिए। तो आप सिंपली ओवरराइड करने के लिए मेथड अगर याद है तो ओवरराइड कर दो, अदरवाइज नेटबीन्स की हेल्प लो, इक्लिप्स की हेल्प लो, ऑल्ट इंसर्ट पे क्लिक करो और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा ओवरराइड मेथड्स, आप क्लिक कर दो तो आपको यहाँ पे बहुत सारे मेथड्स दिखेंगे फ्रेंड्स। यहाँ पे do after body, do end tag, do start tag. तो हम सिंपली यहाँ पे डू स्टार्ट टैग पे चेक करेंगे और जनरेट पे क्लिक कर देंगे तो हमारा यहाँ पे मेथड ओवरराइड हो जाएगा। नेक्स्ट हम क्या करेंगे, सिंपली ध्यान से देखिए इस मेथड में सबसे पहले मैं इसका रिटर्न टाइप इंटीजर की बात करता हूं। तो यहाँ पे जो इंटीजर रिटर्न टाइप है दैट मीन्स ये रिप्रेजेंट करता है कि आपको बॉडी चलानी है कि नहीं चलानी है। तो मैं सिंपली यहाँ पे कर दूंगा return skip body, that means जो हमारा टैग होगा उसका बॉडी हम स्किप करना चाहते हैं तो हम लोग यहाँ से रिटर्न कर देंगे skip body tag, skip body variables, ठीक है। तो आपको इससे कोई मतलब नहीं, आपने स्किप बॉडी कर दिया। उसके बाद हम सिंपली लगाएंगे ट्राई और कैच में अगर आपको एक्सेप्शन प्रिंट करना चाह रहे हो तो e dot print stack trace लिख दूंगा, जिससे कोई भी एक्सेप्शन आएगी तो आपको कंसोल पे चीजें मिल जाएंगी।
अब हम यहाँ पे वो काम लिखेंगे, वो टास्क लिखेंगे, वो टास्क लिखेंगे जो टैग से कराना चाह रहे हैं, टैग से कराना चाह रहे हैं। That means let us suppose हम प्रिंट करना चाह रहे हैं स्क्रीन पे hello this is my custom tag, तो फिर वो कैसे करेंगे, क्योंकि ये JSP नहीं है, यहाँ पे आप आउट डॉट प्रिंट नहीं कर सकते। सबसे पहले आपको आउट का रेफरेंस फेच करना पड़ेगा। तो आप एक वेरिएबल ले लो JSP राइटर, क्योंकि आउट जो रेफरेंस होता है वो JSP राइटर का होता है, तो हम JSP राइटर आउट ले लेंगे और यहाँ पे हम लिखेंगे page context dot get out. अब सिंपली जो ये आउट वेरिएबल है वो फ्रेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट है। इस आउट वेरिएबल की हेल्प से आप कोई भी चीज प्रिंट कर सकते हो, वो वेरिएबल जाए, वो चीज जो आप प्रिंट करोगे वो जाएगा सीधे सीधे आपके ब्राउजर पे जहां पे टैग यूज हुआ होगा। तो सिंपली मैं यहाँ पे लगा देता हूँ आउट डॉट प्रिंट एल एन और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ hello this is my custom tag, this is my custom tag from tag handler. ठीक है, this is my custom tag सिर्फ लिख देते हैं। और अगर आपको और भी कुछ चाहिए होगा तो आप और कुछ यहाँ पे प्रिंट कर सकते हो आउट की हेल्प से फ्रेंड्स। तो अब हमारा टैग हैंडल क्लास बन चुका है और हमें पता चल गया कैसे बनाना है। एक बार मैं आपको और रिवाइज करा देता हूँ। मैंने सिंपली क्या किया था, मैं एक क्लास बनाई थी, एक्सटेंड कर लिया था TagSupport. और भी तरीके हैं टैग बनाने के, लेकिन ये सबसे सिंपलेस्ट तरीका है। और फिर हमने डू स्टार्ट टैग को ओवरराइट किया और फिर अपना कोड लिख दिया जो टैग से काम कराना चाह रहे हैं वो टास्क सिंपली यहाँ पे लिख दिया फ्रेंड। नेक्स्ट स्टेप, हमारा पहला स्टेप कंप्लीट हो गया, टैग हैंडलर हमारा रेडी है। अब हम लोग को क्या करना है, एक TLD फाइल बनानी है। तो second step, create a TLD file. What is TLD? Tag library descriptor. Tag library descriptor ये फाइल होती है बेसिकली, ये कंटेन करती है इंफॉर्मेशन अबाउट योर टैग. आपने कौन कौन से कस्टम टैग्स बनाए हैं वो इंफॉर्मेशन इसके अंदर होगी। तो हम लोग चलिए, और वो फाइल होती है basically web dot XML, web dot I N F के अंदर। तो हम simply web dot I N F folder पे राइट क्लिक करेंगे, न्यू पे जाएंगे और सिंपली यहाँ पे अदर पे जाएंगे और यहाँ पे फिल्टर पे टाइप करना स्टार्ट करेंगे टैग। जैसे ही टैग टाइप करोगे आपके पास दो ऑप्शन दिखेंगे, एक टैग हैंडलर, नीचे एक टैग लाइब्रेरी डिस्क्रिप्टर का भी ऑप्शन दिखेगा, आप उस पर चेक कर लीजिए, नेक्स्ट कर दीजिए और अपनी लाइब्रेरी का नाम दीजिए। तो मैं यहाँ पे देता हूँ माई लिब, माई लिब, और सिंपली माई लिब दे दीजिए और इसको सिंपली फिनिश कर दीजिए। जैसे ही आप फ्रेंड्स फिनिश करोगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारा चीज़ें, बहुत सारी, बहुत सारा कोड जनरेटेड मिल जाएगा। आपको कोई टेंशन नहीं लेना, आप सिंपली टैग लिब टैग, ये जो दिख रहे हैं टैग लिब टैग, इसके अंदर सिंपली आ जाइए और यहाँ पे आप टैग लगा दीजिए, <clears throat> आप टैग लगा दीजिए टैग नाम का ही। तो हम यहाँ पे टैग नाम का ही टैग लगाएंगे और इसके कुछ एट्रीब्यूट्स यूज करेंगे, जैसे सबसे पहला नेम, और बेसिकली हम अपने टैग का नाम क्या रखना चाह रहे हैं तो हम यहाँ लिख देंगे माई टैग। सिंपली ये मेरा पहला टैग है और यहाँ पे आपको लिखना है टैग क्लास। आपके टैग का क्लास क्या होगा तो हम वही क्लास का नाम देंगे, दैट मीन्स हम देने वाले माई हैंडलर क्लास का नाम विद पैकेज। तो हम आएंगे यहाँ पे और टाइप करेंगे यहाँ टैग्स, हमारा पैकेज था टैग्स डॉट अपने क्लास का नाम।
सिंपली इतना अगर आपने काम कर दिया तो आपकी TLD file ready है। अब हम लोग क्या कर सकते हैं, सिंपली अब हम लोग चल के अपने JSP पेज में अपना टैग यूज कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे अपना टैग यूज करना है। तो हम लोग क्या करेंगे, सिंपली हम लोग एक फाइल बना लेंगे, वेब पेजेस पे राइट क्लिक करेंगे, न्यू पे जाएंगे, JSP, और हम यहाँ पे टाइप करेंगे एक एग्जाम्पल या फिर टैग डॉट JSP अपने आप आ जाएगा, फिनिश कर देंगे। उसके बाद फ्रेंड्स हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हम यूज करने की कोशिश करेंगे वो वाला टैग। तो यूज करने का सिंपल कैसे यूज करेंगे, हम यहाँ पे यूज करेंगे टैगलिब डायरेक्टरी उस प्रीफिक्स को डिक्लेयर करने के लिए और URI को टारगेट करने के लिए। तो हम यहाँ पे लगाएंगे टैगलिब डायरेक्टिव, तो हम लिखेंगे टैगलिब और हम लिखेंगे URI। URI में हम स्लैश लगाएंगे, वेब INF में माईलिब दे देंगे और सिंपली प्रीफिक्स में हम लिख देंगे टी, टी फॉर टैग, ठीक है। अब हम अपने टैग को यूज कर सकते हो, सिंपली हम टी जैसा ही लगाएंगे तो हमारा माई टैग सिंपली दिख जाएगा। और हम लोग क्या कर सकते हैं, सिंपली इस टी प्रीफिक्स की हेल्प से इस वाले लाइब्रेरी में रखा हुआ टैग, जितने भी टैग्स हैं हम उनको सिंपली यूज कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं कि ये टैग चल रहा है कि नहीं चल रहा है। तो हम लोग आएंगे और इस कोड को रन करेंगे, सिंपली पे टाइप करेंगे यहाँ पे tag dot J S P, enter कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए this is my custom tag, इसका मतलब हमारा वहाँ पे टैग क्रिएट हो चुका है, तभी ये आउटपुट दे रहा है। अगर आप यहाँ पे टैग हैंडलर में आके इस चीज़ को आप देखिए, यहाँ पे आप इसका नाम बदल देते हैं out dot print L N, तो सिंपली देखिए कुछ और प्रिंट कर देते हैं। Let us suppose हम क्या करते हैं, यहाँ पे पी के अंदर लिख देते हैं this is custom paragraph, ठीक है। और हम यहाँ पे डेट भी प्रिंट कर देते हैं, तो out dot print L N, और हम यहाँ पे टाइप करते हैं न्यू डेट, डेट, और सिंपली हम लोग टू स्ट्रिंग, और हम लोग इसके बीच में एक बी आर टैग भी लगा देते हैं out dot print L N, और सिंपली हम लोग यहाँ पे एक B R tag line change करने के लिए यूज कर लेते हैं। और स्पेलिंग थोड़ा सा गलत हो गई तो इस स्पेलिंग को भी हम लोग क्या करते हैं, प्रिंट एल एन सही कर लेते हैं, और हम लोग इसको सेव करते हैं और अपने पेज को फिर से क्या करते हैं, रिफ्रेश करते हैं। तो देखिए दिस इज कस्टम पैराग्राफ, और ये भी बता रहा है कि आज की डेट इतनी है। देखते हैं इतना बड़ा क्यों दिखा रहा है, क्योंकि आप हमने एच वन को यहाँ पे क्लोज नहीं किया, तो हम एच वन को भी क्या करते हैं, क्लोज कर देते हैं। अब देखिए सब कुछ ये सही दिखा रहा है। तो जहाँ जहाँ भी हम अपना टैग यूज करेंगे, टैग के बैकएंड में मैंने जो जावा का कोड लिखा है वो ये कोड लिखा है, तो यही जावा का कोड एग्जीक्यूट होगा। तो कैसे कस्टम टैग क्रिएट करते हैं उसके तीन स्टेप हैं। सबसे पहले आपको टैग हैंडलर क्लास बनाना पड़ेगा, फिर TLD file बनानी पड़ेगी, और फिर प्रीफिक्स और URI जिसमें टैगलिब डायरेक्टिव हम लोगों ने सीखा था। टैगलिब डायरेक्टिव की हेल्प से हम अपने JSP पेज में यूज कर सकते हैं अपने कस्टम टैग को। तो ये सिंपल टैग था। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि कैसे हम लोग एक ऐसा टैग बना सकते हैं जिसमें जिसके एट्रीब्यूट्स में हम लोग वैल्यू भी पास कर सकें। हम लोग अपने कस्टम टैग के एट्रीब्यूट्स में कोई नंबर पास करें या वैल्यू पास करें और वो वैल्यू आपको सिंपली यहाँ पे मिल जाए, जिससे कि आप प्रोसेसिंग कर पाओ, आप प्रोसेसिंग कर पाओ। और उसका हम कुछ लोग हम लोग रियल टाइम एग्जांपल भी देखेंगे। तो अगर फ्रेंड ये वीडियो आपको यूज़फुल लगी तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए और हम लोग डेली वीडियोस लाते हैं, जावा पे लाएंगे, Python पे लाएंगे और भी अलग-अलग तरीके टॉपिक्स प्रोग्रामिंग रिलेटेड आपको इस चैनल पे बेस्ट कंटेंट मिलने वाला है। Thank you for watching this video, bye bye.